व्यूवर्स, क्या हो आपके फ्रीजर में एक छोटी सी दुनिया हो जो कि सेम हमारी दुनिया जैसी हो, पर वहाँ टाइम काफी तेजी से बढ़ता था। यानी कि आप वहाँ पर तब का भी टाइम देख सकते हो जब इंसान बंदर हुआ करते थे और तब का भी जब इंसान फ्यूचर में काफी डेवलप हो चुके होंगे। पर इस डेवलपमेंट के साथ कौन कौन सी परेशानियां आती हैं ये तो देखना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें एक हस्बैंड और वाइफ को दिखाया जाता है जिनका नाम रॉब और लिली था। वो दोनों नए नए कमरे में रहने आए थे। उन दोनों ने मिलकर एक नया अपार्टमेंट रेंट पर लिया था जहाँ पर वो सब सामान अच्छे से रख रहे थे। काम करने के बाद वो दोनों एक वाइन पीने लगते हैं और रॉब वहाँ के रखे एक फ्रीजर में से बर्फ निकालता है जिसमें की पूरी की पूरी बर्फ भरी हुई थी। वो दोनों जब वाइन पीना स्टार्ट करते हैं पर तभी रॉब अपने ग्लास के अंदर एक अजीब चीज देखता है। वो तो लिली को भी ध्यान से उसे देखने के लिए कहता है और जब वो मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज करके उस चीज को देखते हैं तो वो एक बहुत बड़ा हाथी था जो कि बर्फ के अंदर जम गया था। उन दोनों को कुछ समझ नहीं आया कि वो हाथी उसके अंदर कहाँ से आया, तो इसीलिए वो लिली उस फ्रीजर का सभी बर्फ निकालने लगती है और अंदर क्या था ये देखकर दोनों ही शॉक हो जाते हैं। उस फ्रीजर के अंदर तो एक अलग ही दुनिया थी जहाँ पर उनके अर्थ की तरह ही बहुत सारे पहाड़, पेड़, पानी और छोटे-छोटे इंसान थे जो कि काफी तेजी से मूव हो रहे थे। और ये तब का टाइम था जब अर्थ के लोग डेवलप होना स्टार्ट हुए थे। रॉब एक वेजिटेरियन था, इसीलिए वो मरे हुए हाथी का अंतिम संस्कार करता है। कुछ टाइम बाद जब वो दोनों फ्रीजर में देखने आते हैं तो वो पूरी जगह एकदम से डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है। और हैरानी की बात ये थी कि वो दोनों सिर्फ 10 सेकंड के लिए वहां से गए थे और अब 10 सेकंड के बाद वो पूरी जगह एकदम से बदल गई थी, यानी कि वहां पर टाइम एकदम तेजी से बढ़ता था। वो तो वहां पर बड़े-बड़े स्काई स्क्रैपर्स और बिल्डिंग्स बनते हुए देखते हैं जो कि धीरे-धीरे करके प्रेजेंट टाइम पर आ गए थे। और अब इसके आगे जो कुछ भी होगा उससे रॉब और लिली अंदाजा लगा सकते थे कि उनके अर्थ के साथ क्या होने वाला है। तभी उस फ्रीजर के अंदर एक बहुत बड़ा मीटियोर आता है और पूरे शहर के ऊपर गिर जाता है, जिससे कि वहां पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ था और रॉब का मुंह थोड़ा सा जल गया था। और जब वो वापस से फ्रीजर में देखते हैं तो वहां की पूरी जगह धीरे-धीरे डिस्ट्रॉय हो रही थी। और ये वो टाइम था जब अर्थ पर बहुत सारे मीटियोर गिरेंगे और अर्थ पूरा तबाह हो जाएगा। पर लिली उस बारे में ना सोचते हुए फ्रीजर को बंद कर देती है और रॉब को ध्यान भटकाने के लिए कमरे में लेके चली जाती है। पर इसके बाद भी रॉब और लिली को कैसे भी जानना था, इसीलिए वो वापस से फ्रीजर को खोलकर देखने लगते हैं। उन्हें लगा था कि वो पूरी जगह डिस्ट्रॉय हो चुकी थी, पर अब वो सारे लोग और भी ज्यादा मॉडर्नाइज हो गए थे। वहाँ की पूरी जगह एकदम से बदल गई थी। और ये तब का टाइम था जब इंसानों का डेवलपमेंट काफी ज्यादा हो चुका होगा और वो एकदम पीक पर होंगे। रॉब और लिली उस जगह पर एक डायमंड शेप का स्ट्रक्चर बनता हुआ दिखाई देते हैं जो कि वहाँ के पूरी जगह को पावर सप्लाई करता था। और धीरे धीरे वहाँ पर एक लाइट चमकती है और छोटे छोटे चिंगारे में पूरे कमरे में फैल जाती है। उन दोनों को तो समझ ही नहीं आ रहा था कि ये हो क्या रहा है। क्या फ्यूचर में इंसानों का नामो निशान अर्थ से मिट जाएगा? दरअसल हम इंसान फ्यूचर में इतने एडवांस हो जाएंगे ना कि हम स्पेस और टाइम पर कंट्रोल पा लेंगे, जिससे कि हम किसी और डायमेंशन में अपना घर बना सकते थे। और अब सभी इंसान कहीं दूसरे डायमेंशन में बस गए थे। ये देखकर रॉब और लिली काफी खुश हो जाते हैं, क्योंकि उनका फ्यूचर आगे चलकर ब्राइट होने वाला था। उन दोनों को लगा कि अब इस फ्रीजर में देखकर कुछ मतलब नहीं है, इसीलिए जब वो उसे कुछ दिनों बाद खोलकर देखते हैं तब वहाँ पर उन्हें एक अलग ही टाइप का सीन दिखाई देता है, जो तब का था जब इंसान बंदर हुआ करते थे। वो सारे होमोसेपियंस अपना शिकार मिलजुल कर करते थे, पर तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा डायनासोर आ जाता है और उन सभी पर हमला करके उन्हें मारने लगता है। और अब जाकर बॉब और लिली को अंदाजा हो गया था कि वो फ्रीजर एक मिनी यूनिवर्स था और वहाँ पर जीवन का साइकिल हमेशा चलता रहता था। वो दोनों समझ गए थे कि जैसा फ्रीजर में होगा वैसा ही उनके अर्थ के साथ होगा, यानी कि पहले अर्थ पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा, लेकिन वो डिस्ट्रक्शन कारण होगा और भी डेवलपमेंट का, और इंसानी सभ्यता आगे चलकर काफी एडवांस हो जाएगी। इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।